मैं नानूराम। पढ़े और चिंतन करें। केस अध्ययन, सकारात्मक और नकारात्मक सहकर्मी प्रभाव। राजू विद्यालय और घर पर हर समय पढ़ाई करता था। वह हमेशा अच्छे अंक हासिल करता था। उसकी कोई अन्य रुचि या शौक नहीं थे। जब उसने ग्यारहवीं कक्षा में एक नए विद्यालय में दाखिला लिया तो जाहिर और मोती के साथ उसकी दोस्ती हो गई। दोनों उत्साहित क्रिकेट खिलाड़ी थे। राजू ने उनके साथ क्रिकेट खेलना शुरू किया और पाया कि वह एक अच्छा स्पिन गेंदबाज था। उसके माता पिता अब चिंतित है कि वह खेल के मैदान में बहुत अधिक समय बिता रहा है, इससे उसकी पढ़ाई प्रभावित हो सकती है। चर्चा के लिए इसमें प्रश्न है, क्या आपको लगता है कि राजू पर जाहिर और मोती का अच्छा प्रभाव है? क्या आपको लगता है कि राजू के माता पिता की उनके नए शौक के बारे में चिंता सही है? प्रश्न तीन है, राजू के शिक्षकों की उसके माता पिता की चिंता को कम करने में क्या भूमिका हो सकती है? प्रश्न चार, क्या राजू को क्रिकेट खेलना जारी रखना चाहिए? अगर हाँ तो क्यों, और यदि नहीं तो क्यों? केस अध्ययन दो, शारीरिक छवि के बारे में रूढ़िबद्ध धारणा। कक्षा सातवीं में शालिनी और उसके दोस्त विद्यालय में वार्षिक समारोह की तैयारी कर रहे थे। वे सभी बहुत उत्साहित थे। शालिनी शास्त्रीय नृत्य में हिस्सा ले रही थी, जबकि उसकी सहपाठी अनीता और फराह नाटक में थे। एक दिन अनीता ने उससे मजाक में कहा, तुम बहुत काली हो, मंच पर तुमको देखने के लिए हमें अतिरिक्त प्रकाश की आवश्यकता होगी। शालिनी ने उससे कोई जवाब ही नहीं दिया। फराह को शालिनी के लिए बुरा लगा और उसने कहा, तुम अच्छी तरह से नृत्य करती हो तो गोरी होने के लिए तुम गोरेपन वाली क्रीम का उपयोग क्यों नहीं करती? क्या तुम कल्पना कर सकते हो कि यदि तुम्हारा रंग गोरा होगा तो तुम मंच पर कितनी अच्छी दिखोगी? शालिनी ने मुस्कुराते हुए कहा, धन्यवाद फराह, मैं तुम्हारी चिंता की सराहना करती हूँ, लेकिन मैं अपने रंग से खुश हूँ। मेरे शिक्षक और मैं अपने नृत्य अभ्यास पर कड़ी मेहनत कर रहे हैं और मुझे विश्वास है कि मैं अपने प्रयास और तुम्हारी शुभकामनाओं से अच्छा प्रदर्शन होगा। चर्चा करें इन प्रश्नों पर।
कि शालिनी के बारे में अनीता की टिप्पणी अच्छी से, अनीता की टिप्पणी से आप क्या समझते हो? क्या वास्तव में रंग कहीं मायने रखता है या फिर उसकी जो है नाचने नृत्य करने की कला? धन्यवाद। इसी में अगला प्रश्न, क्या आपको लगता है कि फराह की टिप्पणी एक गलत और रूढ़िवादी धारणा, यानी कि सुंदर होने के लिए गोरा रंग आवश्यक है, पर आधारित है या तथ्यों पर आधारित है? अपना जवाब समझाएँ। क्या शालिनी की प्रतिक्रिया से संकेत मिलता है कि उसकी सकारात्मक और नकारात्मक छवि है? इसके जवाब के लिए कारण दें। क्या आपको लगता है कि शालिनी एक परिपक्व लड़की है जिसके पास संवाद की सकारात्मक शैली है? उपरोक्त मामले में अध्ययन से आप यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि सहकर्मी और संबंधों में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों आयाम हो सकते हैं। सकारात्मक संबंधों को बनाए रखने के लिए आत्मविश्वास और मुखरता आवश्यक है, जो बालिका ने कहा। किशोरों और उनके माता-पिता तथा शिक्षकों को आपस में अधिक बातचीत करनी चाहिए ताकि वे एक दूसरे की चिंताओं एवं एक दूसरे को बेहतर समझ सकें। ज़्यादातर स्थितियों में भावनाओं को दिखावा करने की बजाय उन्हें पहचाना जा, पहचान जाना ज़रूर चाहिए, न कि उनकी गैर मौजूदगी का ढोंग करना चाहिए। किशोरों को वयस्कों से बहुत कुछ सिखाने को मिलता है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। भावनाओं को व्यक्त करने के लिए वयस्कों के लिए स्वस्थ, ईमानदार और बुद्धिमान परिपक्व तरीके प्रदर्शित करना बहुत महत्वपूर्ण है। पूर्वाग्रह और अज्ञानता के कारण बच्चे कभी-कभी हानिकारक या अप्रभावी बाहरी उत्पादकों की तरफ आकर्षित होते हैं जो शारीरिक विकास की प्रक्रिया को तेज करने का दावा करते हैं। उदाहरण के लिए, कुछ उत्पाद आहार और व्यायाम किए बिना बहुत तेज़ी से लंबाई और मांसपेशियों को बढ़ाने का दावा करते हैं। इसी तरह सौंदर्य प्रसाधनों और ब्यूटी पार्लरों के विज्ञापनों में पूर्वाग्रह तथा शारीरिक छवि एवं रंग रूप को सुदृढ़ किया जाता है। इससे चिंता, अपर्याप्त और निम्न आत्मसम्मान की भावना पैदा होती है। ऐसे सभी पूर्वाग्रहों और दबावों का मुकाबला करना महत्वपूर्ण है। साथ ही आप कौन हैं और कैसे दिखते हैं, इसके बारे में आश्वस्त रहना भी। बच्चों को स्वयं या दूसरे व्यक्ति को नीचा दिखाने बिना स्पष्ट, ईमानदारी और सम्मानजनक तरीके से अपने विचारों तथा भावनाओं को पहचानना एवं सीखना चाहिए। धन्यवाद।